Rakesh Tikait नेता बीकेयू हमारे साथ मौजूद हैं। टिकैत जी, क्या कार्यक्रम है 22 November से आपका Uttar Pradesh में? क्यों आप अब Uttar Pradesh को दिल्ली बनाने की धमकी दे रहे हैं?
अच्छा हम अच्छा हम अपनी मीटिंग कर रहे हैं तो हम धमकी दे रहे हैं? हमने तो धमकी नहीं दी। हमको बाहर से हैं कि हम लखनऊ पहली बार जा रहे हैं। हम तो लखनऊ में पंचायत है, पहले भी प्रस्तावित पंचायत थी, जब वहां पे बाढ़ आई, पानी पूर्वांचल और क्षेत्र में आया पूर्ण रूप से, तो वहां पे पंचायत स्थगित करी। अब ये पंचायत लखनऊ में रखी हुई है, 22 तारीख की है। इसमें कई मामले पंचायत में हैं।
जी।
जो लखीमपुर खीरी में समझौता हुआ, उसमें जो घायल किसान थे उनको 10-10 लाख रुपए देने की बातचीत हुई। उन घायलों को पैसे नहीं दिए गए। अभी कुछ घायल तो इनसे पंजाब चले गए, बाहर चले गए, क्योंकि उनको डर है। डर बड़ी चीज है। दूसरा यह है, नौकरी की भी उनकी बात हुई थी, वो भी उनकी नहीं हुई। अजय टेनी की गिरफ्तारी और उनका इस्तीफा, वो भी नहीं हुआ। यहाँ पे गन्ने के भाव का सवाल है, वो भी बड़े नहीं।
आप, आप ये कह रहे हैं राकेश जी, आप ये कह रहे हैं राकेश जी कि सरकार बदल गई है, जो आप लोगों से वादा किया गया था सरकार झूठ बोल रही है और बदल गई है, अब वादे पूरे नहीं कर रही, ये कहना चाहते हैं आप?
यहाँ पे जो उनका अभी भुगतान रह रहा है बहुत। हाँ जी, हाँ, अभी अभी दिए नहीं उन्होंने पैसे, पैसे घायलों को नहीं दिए। और धान की खरीद का एक बड़ा इशू है Uttar Pradesh का, जो अभी लेटेस्ट है, आधे रेट में फसलें खरीदी जाती है किसान की, वो धान हो, बाजरा हो, दालें हो, तो वो भी एक बड़ा इशू है। तो लखनऊ में 22 तारीख की एक मीटिंग करेंगे। मीटिंग के बाद में फिर 26 तारीख को, क्योंकि पूरा एक साल हो जाएगा 26 तारीख में, तो वो हर बॉर्डर पे वो मीटिंगें होगी।
ठीक है, लेकिन नहीं, लेकिन लेकिन अभी तक यह था टिकैत जी, आपका जो आंदोलन चल रहा था वो तीनों कृषि कानूनों की वापसी पर चल रहा था।
और जी
अब आप विभिन्न मुद्दों को लेकर घेराव करने लगे हैं।
अच्छा।
अब आप बीजेपी के नेताओं, बीजेपी के विधायकों, बीजेपी के सांसदों, बीजेपी के मंत्रियों का घेराव करने लगे हैं। आपके कार्यक्रम को देखकर वो लोग अपना कार्यक्रम बनाते हैं, आप उन्हें कहीं बंधक बना लेते हैं, जहां वो जाते हैं वहां कार्यक्रम नहीं करने देते। तो क्या ये सीधे सीधे राजनीति है? Uttar Pradesh विधानसभा चुनाव को देखते हुए आप ये कर रहे हैं?
ना ना ना, राजनीति का हम तो राजनीति करते ही नहीं, हम तो राजनीति से बहुत दूर रहते हैं, हम नहीं राजनीति करते, हम तो अपनी बात कहते हैं। भाई हम तो इनकी तलाश कर रहे हैं, ये कहाँ है किसान, अपनी इनको बात बताता है।
इनको बात ही तो बताना जाएगा किसान कि भाई प्रधानमंत्री ने ये कहा कि अपनी एक तो फसल कहीं बेच लो, तो भाई हमारी फसल बिकवा दो, क्योंकि मंडियां तो धीरे धीरे खत्म कर रहे हैं ये। तो एक तो मंडी से पूछना जाते हैं, दूसरा ये जाते हैं कि इन्होंने अपने घोषणा पत्रों में कहा था कि भाई हम रेट भी बढ़ाएंगे, सब फसलों का रेट बढ़ाएंगे, तो उसके नहीं रेट बढ़े।
अभी टिकैत जी, टिकैत जी, अभी अभी आप अभी आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यानी कि केंद्र सरकार है ना, केंद्र सरकार से बातचीत करने की बात करते हैं, केंद्र सरकार के तीनों कृषि कानूनों को रद्द करने की बात करते हैं, लेकिन अब लखनऊ में भी आप आ गए, लखनऊ को भी घेरने की बात करते हैं।
ये भी कहा था कि चौदह दिन में गन्ने का भुगतान भी देंगे, तो उसका भी कुछ नहीं हुआ। बिजली के भी बहुत रेट बढ़ा दिए। हाँ हाँ,
बाईस को महापंचायत वहां पर है। हम आपको सुनाते हैं, जब आपने जब आपने सुनिए ना टिकैत जी, ठीक जी ठीक है, सुनिए ना, जब आपने ये ऐलान किया तो योगी आदित्यनाथ ने क्या कहा?
अच्छा लखनऊ में क्या को बैन है क्या हमारे उसमें भाई? अब तो हाँ
हम आप भी हम चाहते हैं कि आप ये बात उनकी सुने, उसके बाद उस पर अपना अपनी प्रतिक्रिया दें। और अपने दर्शकों से भी हम चाहते हैं कि राकेश टिकैत ने लखनऊ महापंचायत का जब ऐलान किया तो कुछ दिन पहले हमारी हमने एक पंचायत की थी, आज तक की पंचायत में, सुनिए सुनिए, तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राकेश टिकैत के यूपी प्लान पर जब उनसे सवाल पूछा तो उन्होंने क्या कहा, टिकैत जी आप भी सुनिए, हम अपने दर्शकों को भी सुनवा रहे हैं।
मंत्री है हाँ, उनके घर में भी रोड़ा हो रहा, सुना तो बात।
ना,
राकेश टिकैत आ गए हैं लखनऊ और कह रहे हैं कि लखनऊ को मैं दिल्ली बना दूंगा,
तो क्या दिक्कत, तो क्या दिक्कत आ रही है? ये तो लखनऊ है ना, ये प्रदेश की राजधानी है, दिल्ली देश की राजधानी है।
प्रमोशन कर देंगे कह रहे हैं लखनऊ का।
हमें दिल्ली और लखनऊ में अंतर महसूस करना होगा।
हाँ, यहां पर बैठेंगे वो आंदोलन के लिए।
ओह, मैं वही कह रहा हूं ना, ये प्रदेश की राजधानी है ना।
नहीं पर आपकी पार्टी तो फोटो ट्वीट कर रही है कि जरा बच के आई हो।
हम तो सबको सहयोग करना चाहते हैं, सबका स्वागत करना जानते हैं।
आप राकेश टिकैत का स्वागत करेंगे तो बातचीत ही करा दीजिए सर फिर सरकार से।
हाँ, क्यों नहीं स्वागत करेंगे? किसान आएगा, किसान का स्वागत होगा। कानून के साथ कोई खिलवाड़ होगा तो उस तरीके से भी स्वागत होगा।
बस संभव
क्या बात है, क्या दिक्कत है? कोई समस्या नहीं है।
मतलब यही यही अंतर बता रहे हैं आप, दिल्ली और लखनऊ का अंतर यही है।
वो दूसरा वाला स्वागत कैसे होता
मैंने क्या कहा ना, दिल्ली है, ये लखनऊ है, तो मुझे लगता है इतना अंतर तो मैंने कहा ना कि ये अंतर उन सबको भी मालूम होगा जो ये कहते हैं कि हम लखनऊ को दिल्ली बना देंगे, तो उनको ये भी अंतर मालूम होगा कि ये प्रदेश की राजधानी है, ये देश की राजधानी नहीं है।
हाँ, वो दूसरा वाला स्वागत कैसे होता है योगी जी?
और प्रदेश की राजधानी में किस प्रकार का चाल चलन होना चाहिए ये भी उनको जानकारी होनी चाहिए।
राकेश जी, आपको जानकारी है कि प्रदेश की राजधानी में यानी कि लखनऊ में आप पहुंच चुके हैं, किस तरह का चाल चलन होना चाहिए?
हाँ हाँ हाँ, पता है, सब पता। हम तो जाने पिछले पैंतीस साल से लखनऊ में ही तो आंदोलन किए।
लेकिन मुख्यमंत्री बोल रहे हैं हम हम मुख्यमंत्री बोल रहे हैं हम हम ठीक कर देंगे।
जो सरकारों का काम है, जब कोई आंदोलन होता है, भीड़ आती है, भीड़ हाँ नहीं, उन्होंने स्वागत करने की भी तो बात करी,
नहीं, लेकिन स्वागत कैसे करने की बात करी, स्वागत कैसे करेंगे वो,
तो भाई वहां पानी का इंतजाम करवाओ, पब्लिक आवेगी उस हाँ उसका भी इंतजाम करवाओ। हाँ कर लेंगे कर लेंगे, वो पता हो ना कैसे करेंगे। आ रहे बाईस तारीख में, दो दिन पहले ही आ जाएंगे।
क्या करेंगे बाईस तारीख को आप?
अपनी मीटिंग करेंगे, सरकार को अपनी बात बताएंगे, जो उन्होंने वादा करा उसको बताएंगे, गन्ने के भुगतान पे बात करेंगे, गन्ने के रेट कम बढ़े उस पर बात करेंगे,
और लखनऊ
बाजरा नहीं बिक रहा, धान की अवैध आधे रेट में खरीद हो रही है, क्योंकि लखनऊ से ही तो बनता है भाई, खरीद होगी तो लखनऊ तो कानून बनता है, खरीद हो उस पर बात करेंगे।
ठीक है जी, लगता नहीं कि आपका आंदोलन पूरी तरह से राजनीतिक हो गया। जहां चुनाव होता है, बंगाल में चुनाव होता है आप चले जाते हैं, Uttar Pradesh में चुनाव है आप वहां पर आ गए, शक होता है
हम क्या हम क्या इलेक्शन लड़ रहे? ना ना, हम कोई इलेक्शन नहीं लड़ रहे। अपनी बात कहना भाई, जो इलेक्शन है वो तो पांच साल में आता है एक बार, ये तो इनका त्योहार है, वो तो पांच साल में आएगा, ये तो पॉलिटिकल कुंभ मेला है, ये तो भाई आएगा पांच साल में। हम अपनी बात भी ना कहे क्या? हम 28 तारीख में, उन्नीस में और 28 तारीख में हम बॉम्बे जाएंगे महाराष्ट्र में, वहां तो चुनाव है नहीं ना, वहां बीजेपी की सरकार है, तो हम तो वहां पे भी जा रहे हैं। ये कहना पूर्ण रूप से गलत है कि हम जहां चुनाव हो रहे हैं वहीं जा रहे हैं। हम जहां चुनाव नहीं है, ये देश की समस्या है पूरी। अगर महाराष्ट्र की कोई समस्या है तो हम वहां पे भी जाएंगे, मजदूरों की समस्या है वे बुलाएंगे तो हम वहां पे भी जाएंगे।
आप, लेकिन टिकैत जी, आपके अपने आंदोलन में आपके अपने नेता हैं जो नाराज हो जाते हैं और चढ़ी, चढ़ूनी गुट के जो लोग हैं वो कहते हैं कि साहब हम तो दिल्ली घेरेंगे, एक साल पूरा हो रहा है हमारे आंदोलन को। आप कहते हैं कि साहब हम तो Uttar Pradesh को दिल्ली बना देंगे, तो एक राय क्यों नहीं है? ऐसे कैसे आप लड़ेंगे सरकार से? ऐसे कैसे तीनों कृषि कानून रद्द करेंगे, करवाएंगे?
हाँ नारा, नाराज हो जा भाई, ना हाँ नाराज हो जाते हैं, नाराज हो जा। ये जो किसान है इसका टेम्परेचर हाई रहता है, 200 डिग्री इसका टेम्परेचर रहता है, 200 से तो इसकी शुरुआत हो। ये तो जब भाई भाई घर से जाते हैं खेत में काम करने तो दोनों आ हाई हाई हो जा टेम्परेचर इसका।
वो कहां तक जाता है? और टेम्परेचर हाई होता है तो क्या होता है टिकैत जी? तो क्या होता है फिर?
हम तो बता तो रहे, जब ये किसान अपने खेत में काम करने जाता है, काम करने जब जाता है खेत में, तो ये दोनों भाई भाई जाते हैं बहुत प्यार से जा। जब वहां खेत में काम करें तो लड़ भिड़ के घर वापसी आवे शाम को, लड़ाई होकर आते हैं वापसी। तो ये तो कुणबा है भाई किसानों का। ये तो बहुत विचारधारा के लोग हैं, कुछ क्रांति विचारधारा के लोग हैं, कुछ गरम दल के लोग हैं, कुछ नरम दल के लोग हैं। तो ये तो ऐसे ही चलता रहता है और सबको अपनी बात कहने का अधिकार है, देश के नौजवान को भी अपनी बात कहने का अधिकार है।
सरकार के समर्थन में भी किसान ट्रैक्टर रैली निकाल रहे हैं, क्या आपको जानकारी है? ये किसान कौन है? आपसे अलग क्यों हैं?
हाँ हाँ अजय ने ट्रैक्टर से प्यार, ट्रैक्टर से प्यार प्यार बहुत हुआ।
आपका समर्थन क्यों नहीं करते?
मैं ये कह रहा कि ट्रैक्टर से प्यार बहुत इनको हुआ, कम से कम एक चीज से तो प्यार हुआ। अगर इतना ही प्यार इनको जमीन से हो जाए, भैया जमीन से भी प्यार कर ले, कम से कम ट्रैक्टर से तो प्यार इन्होंने करा।
नहीं, नहीं, ये आपके साथी नहीं है, ये आपके किसान भाई नहीं है राकेश जी।
ये दिल्ली में भी मैं ये ये कह रहा हूं कि कम से कम इनको ट्रैक्टर से इनका मर्सिडीज छोड़ के ट्रैक्टर पर तो ये आए। हम ये कह रहे कि रैली है, ट्रैक्टर रैली दिल्ली में भी निकाल दें। दिल्ली में क्या डरते हैं दिल्ली में जाने से?
नहीं, नहीं, ये कौन लोग हैं? ये कौन लोग हैं? ये किसान नहीं है, आप इन्हें किसान मानते हैं कि नहीं मानते?
भाई बीजेपी के लोग, बीजेपी के ही लोग भी, हम तो सबको किसान मानने ही है, उन्हीं की तो लड़ाई है ये। हम तो कहते हैं कि सब लोग आप अपनी पार्टी का झंडा लगा के और ट्रैक्टर पर रैलियां निकाल रहे हैं। हमने मैंने कब कहा ये आएगा बीजेपी के झंडे लगा के अपनी फसलों को ले जाके ये दिल्ली के अंदर जाएंगे, वो टाइम भी आएगा।
ये तो आप ये कहना चाहते हैं कि बीजेपी के लोग हैं किसान बनके जो आपके विरोध में उतर रहे हैं।
हम तो कह रहे हैं कि झंडे लगा के बीजेपी विरोध में कोई नहीं उतर रहा हमारे। हम तो कह रहे हैं ना इनके, ये अपनी फसल भरे, धान को भरे, बीजेपी के झंडे लगावे,
अरे समर्थन में किसानों, सरकार के समर्थन में किसानों की ट्रैक्टर रैली हो रही है।
क्यों?
ये कौन है? इन्हें किसान मानते हैं कि नहीं मानते हैं आप?
अरे हम कह तो रहे हैं कि ये ये एक दिन ये एक दिन दिल्ली भी जाएंगे। हम तो कह रहे हैं भाई ये धान भर के और ये अभी खाली, ये खाली ले रहे ट्रैक्टर, हम कह रहे कि इसमें धान भर के गन्ना भर के उसमें बीजेपी का झंडा लगाकर ये चले।
ये ये किसान हैं या नहीं?
हम मैंने कहा कर रहे?
ये किसान हैं कि नहीं?
अगर ट्रैक्टर खाली होगा तो पॉलिटिकल है, अगर ट्रैक्टर खाली है तो वो पॉलिटिकल ट्रैक्टर है। अगर ट्रैक्टर में धान फसलें भरी हुई है, हम कह तो रहे ना हम कि इनको भी चलना चाहिए, अपनी पार्टी का सब लोग झंडा लगा के ट्रैक्टर पे चले।
आपके ट्रैक्टर भरे हुए हैं, आपके ट्रैक्टर भरे हुए हैं टिकैत जी।
हमने हाँ भरे हुए हैं, जब ही तो आंदोलन कर रहे हैं। हम तो कह रहे हैं कि भाई दिल्ली हमको बेचने दो फसलें। देश के प्रधानमंत्री ने कहा कि अपनी फसल आप मंडी के बाहर कहीं पे भी बेच सकते हो।
आप तो आप तो आप तो कहते हैं हम संसद को घेरेंगे जाके। संसद में कौन सी संसद में कौन सी मंडी लगी है टिकैत जी?
अब तो कोई कानून तो अब रहा नहीं। अरे सुन तो लो, कानून तो रहा नहीं महाराज।
संसद में कौन सी मंडी लगी जिसे घेरने की आप बात करते हैं टिकैत जी?
अरे सुनो तो, अब तो जब मंडी, हाँ मंडी लग रही भाई संसद में, मंडी के बाहर जब मंडी लग सकती है तो संसद के बाहर भी मंडी लग सकती है, क्या दिक्कत है?
ये जहां मंडी है वहां जाके जहां मंडी है वहां जाके अनाज बेचेंगे ना आप।
कोई ये वो तो डिफाइन करा नहीं के अरे आप प्रधानमंत्री से पूछो ना, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि देश में अब कानून बन गया, अब कहीं पे भी अपनी फसल बेच सकते हैं। अब तो चलती ट्रेन को भी बगैर प्लेटफॉर्म पर रोक सकते हैं आप। अब तो कानून बना दिया देश में, कानून को मानना चाहिए। और जो बीजेपी के लोग जो जाएंगे, इनको एक इंफॉर्मेशन दे देते हैं कि जो ट्रैक्टर लेकर जाएं वो दस साल पुराना ट्रैक्टर मत ले जाना भाई, उसको तो आप कटिंग में करवा दो। जो उस विचारधारा के लोग हैं जिन्होंने अपने घर में दस साल पुराना ट्रैक्टर रख रखा,
आपके विरोध में जो उतर रहे हैं ट्रैक्टर लेकर किसान, वो बीजेपी के लोग हैं। बीजेपी के लोग किसान बनकर आपके विरोध में उतर रहे हैं।
हाँ वो नया नया ट्रैक्टर लेकर जाएं, वो वो नया ट्रैक्टर लेकर जाएं, क्योंकि कानून ये आ गया है कि दस साल पुराना ट्रैक्टर अब नहीं चलेगा, कानून है ये।
राकेश जी, आ, आप आप बात बात में ये व्यंग्य क्यों करते हैं?
तो अब तो भाई उस कानून का तो कानून करना चाहिए ना।
आप सीधे से सीधे से सीधे सीधे बात क्यों नहीं करते हैं सर?
अरे हमने तो हम, हमने तो उनको कानून बताया है, कि भाई ट्रैक्टर जो लेकर जाओगे कानून का पालन करना आप, क्योंकि भारत सरकार ने कानून बना दिया कि 10 साल पुराना ट्रैक्टर, उनके यहां पे जनरेटर, कोई भी पंपिंग सेट, अगर उस विचारधारा के लोग किसान हैं तो पहले उनको उनको बंद कर दे।
लखनऊ को लखनऊ को आखिरी सवाल आखिरी सवाल आखिरी सवाल, लखनऊ को दिल्ली बनाकर क्या आप तीनों कृषि कानून रद्द करवा पाएंगे, जो कि आप साल भर से दिल्ली को घेर कर नहीं करवा पाए?
बताओ,
कैसे करवाएंगे?
लखनऊ में लखनऊ में पंचायत है, लखनऊ में पंचायत है, एक दिन की मीटिंग रहेगी वहां पे। लखनऊ में एक दिन की पंचायत है, वो पंचायत रहेगी। अजय टेनी, उसकी गिरफ्तारी, उसकी बर्खास्तगी, वो जांच को प्रभावित करता रहेगा। उन किसानों को मुआवजा जो वहां पे जो चोटिल हुए हैं उनको नौकरियां, धान की खरीद, बाजरे की खरीद, आलू का मूल्य ये मिले।
ठीक है, ठीक है,
डीजल, महंगाई, खाद, क्या हाल हो रहा है आप दिखा दो ना कि खाद आज पुलिस थानों में खाद बिक रहा है।
ठीक है, ठीक है, टिकैत जी, बहुत धन्यवाद आज तक से बातचीत करने के लिए।